जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, Radio Operator भर्ती 2022 के लिए निरंतर क्लासेस चलाई जा रही हैं। उस क्रम में आज का जो हमारा वीडियो है, इसमें हम लोग जानेंगे साहित्य अकादमी पुरस्कार के बारे में। 1955 से लेकर वर्तमान तक जितने भी लोगों को मिले हैं, इंपॉर्टेंट है, सभी के बारे में हम जानेंगे। और यहाँ से एक आध क्वेश्चन आने की संभावना बनी रहती है। कभी साहित्य अकादमी पुरस्कार पाने वाले विजेता का नाम देकर उनकी रचनाएं पूछ लेता है, कभी रचना देकर उनका नाम पूछ लेता है। तो इस प्रकार से यहाँ से क्वेश्चन बनता रहता है। और आप हेड असिस्टेंट या वर्कशॉप किसी की भी तैयारी कर रहे होंगे तो सबके लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा यदि अन्य किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, साहित्य अकादमी से यदि प्रश्न आ सकता है, हिंदी साहित्य यदि आपके सिलेबस में है तो यहाँ से क्वेश्चन आने का संभावना बना रहता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और mental aptitude UPSI previous year question आप तक आपने नहीं देखा है तो जाकर जरूर देख लीजिए। और अपडेट पाने के लिए हमारा Teligram चैनल है Kanhaiya GS World के ही नाम से सर्च करके जुड़ जाइए, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ भी से जुड़ सकते हैं। ठीक है, बाकी सभी के वीडियो हमने बना दिए हैं, आप जा करके देख सकते हैं। प्रैक्टिस Science+ GK का भी चलाया जा रहा है, इसके अलावा Mentalaptitude का भी क्लासेस चल रहा है और हिंदी का भी प्रैक्टिस सेट शुरू हो चुका है, तो सभी को आपको देख लेना है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, वैसे देखा जाए तो साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना 1955 ईस्वी में नहीं बल्कि उन्नीस सौ चौवन में ही हो गई थी और पहला 1955 में दिया गया था। तब से लगातार हर हर वर्ष हिंदी के क्षेत्र में बाकी अन्य की भाषा में दिया जा रहा है। तो हम लोगों को केवल हिंदी भाषा में देखना है कब कब किसको मिला। तो हम लोग 1955 से लेकर 2023 तक देखेंगे तो लंबी चौड़ी पैंसठ सत्तर तक लिस्ट बन जाएगी। तो सभी को याद रखना हमारे बस की बात नहीं है और इतना ज़्यादा हो जाएंगे तो हम याद कैसे करेंगे। इसलिए हमने जितने भी इम्पोर्टेंट है, चाहे वह प्रीवियस ईयर में पूछे गए हों या फिर पूछे जाने की संभावना है, उसके बारे में जानेंगे। बाकी यदि आपको सभी के बारे में देखना है तो इसका पीडीएफ हम डाल देंगे Teligram पे। चलिए इंपॉर्टेंट जितने हैं उनको देखते हैं, उसके बाद यहाँ पर भी देख लेंगे। देखिए, साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी, तो क्वेश्चन यहाँ से भी बना है। तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इस पुरस्कार की स्थापना की गई थी। और यह पुरस्कार कितने भाषाओं में दिया जाता है, तो 24 भाषाओं में दिया जाता है। 24 में जो 22 हमारी 8वीं अनुसूची में है उन भाषा में, प्लस 2 एक्स्ट्रा भाषाएं कौन कौन सी हैं जो कि हमारी 8वीं अनुसूची में नहीं है, अंग्रेजी और राजस्थानी। ठीक है, 22 8वीं अनुसूची वाले भाषाओं को प्लस 2 एक्स्ट्रा अंग्रेजी और राजस्थानी भाषा में इस पुरस्कार को दिया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहला बार कब मिला था, तो 1955 ईस्वी में दिया गया। तो याद रख लीजिए किसको मिला था, माखनलाल चतुर्वेदी जी को मिला था। किसके लिए मिला था, तो इन्होंने एक काव्य लिखा था हिम तरंगिणी। ठीक है, तो हिम तरंगिणी किसने लिखा है, तो माखनलाल चतुर्वेदी जी ने लिखा है। और इसके लिए 1955 में इस इनको मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी के क्षेत्र में। ठीक है, तो सभी हिंदी के क्षेत्र वाले को ही यहाँ पर हम बात करेंगे।
फिर बात करेंगे वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में मध्य एशिया का इतिहास किसने लिखा था? राहुल सांकृत्यायन जी ने। इनको उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में पुरस्कार दिया गया था। यह क्या है? यह एक इतिहास इन्होंने लिखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि संस्कृत के चार अध्याय, पूछ देगा क्वेश्चन, संस्कृत के चार अध्याय किसने लिखा है? तो रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा है। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। और ये जो इनका रचना है यह कौन सी विधा है? तो यह क्या है? यह एक निबंध है, इसको भी याद रख लेना है दोस्त। नेक्स्ट यहाँ पर है कला और बूढ़ा चाँद। कला और बूढ़ा चाँद किसने लिखा है? सुमित्रा नंदन पंत जी ने लिखा है और इनको प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है, ठीक है। और कला और बूढ़ा चाँद क्या है? तो यह काव्य है। उन्नीस सौ साठ ईस्वी में इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कलम का सिपाही, ठीक है, तो इसके बारे में आप जानिए। कलम का सिपाही यह जीवनी है, इसके लिए किसको मिला था? तो अमृत राय जी को मिला था, ठीक है, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। तो अमृत राय कौन थे? तो अमृत राय मुंशी प्रेमचंद्र के सुपुत्र यानी उनके बेटा थे, ठीक है। तो अमृत राय को मिला है कलम का सिपाही के लिए, यह बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट, इसको मार्क कर लीजिए। दो चट्टाने क्या है? तो दो चट्टाने एक काव्य है, इसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार हरिवंश राय बच्चन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इनको दिया गया था। तो रचनाएं इंपॉर्टेंट है। दो चट्टाने किसने लिखा है? तो हरिवंश राय बच्चन ने। इसके अलावा इनकी रचना कौन कौन सी है? मधुशाला हो गया, मधुबाला हो गया, नीड़ का निर्माण फिर फिर हो गया, ठीक है, यह सब किसने लिखा है? हरिवंश राय बच्चन। यह कौन थे? तो यह वर्तमान, यह जो है अमिताभ बच्चन के यानी कि अभिषेक बच्चन के बाबा दादाजी थे, अमिताभ बच्चन के पिताजी, ठीक है। कहाँ के थे? तो इलाहाबाद के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है राग दरबारी। तो सबसे पहले यही क्वेश्चन पूछ देता है, राग दरबारी क्या है? तो राग दरबारी एक उपन्यास है, इसको किसने लिखा था? तो श्री लाल शुक्ल जी ने इनको लिखा था और उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। दोस्त यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आपके सामने एक लाइक का बटन है, उसको दबा देना है। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब वाली एक बटन होगी, उसको दबाकर घंटे के निशान को भी दबा देना है। दबा दिया? चलिए शुरू करते हैं आगे। जिंदगी नामा क्या है? तो जिंदगी नामा उपन्यास है, कृष्णा सोबती जी ने लिखा है। तो यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा है। तो कृष्णा सोबती को किसके लिए मिला था? उपन्यास के लिए। उपन्यास का क्या नाम है? जिंदगी नामा। उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में इनको मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अकाल में सारस। अकाल में सारस किसने लिखा था? केदारनाथ सिंह ने। उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में इनको इसके लिए मिला था साहित्य अकादमी। नेक्स्ट है अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर क्या है? यह उपन्यास है और विष्णु प्रभाकर जी ने लिखा है। उन्नीस सौ तिरानवे में इस इनको मिला था देखिए सन इम्पोर्टेंट नहीं है, बस रचना और रचनाकार और कौन सी विधा की रचना है यह ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट यहाँ पर है अनुभव के आकाश में। तो अनुभव के आकाश में क्या है? काव्य है। लीलाधर जुगड़ी ने इनको लिखा है, उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको मिल गया। तो सन उतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है जितना रचना। यहाँ पर कितने पाकिस्तान, कितने पाकिस्तान उपन्यास है, कमलेश्वर जी ने इनको लिखा है, 2003 में इनको इसके लिए मिला था साहित्य अकादमी। नेक्स्ट है हवा में हस्ताक्षर। ठीक है, हवा में ही हस्ताक्षर कौन कर रहे थे? कैलाश वाजपेयी जी, और 2009 में इनको इसके लिए मिला था। नेक्स्ट है मोहनदास क्या है? मोहनदास एक कहानी है और उदय प्रकाश सिन्हा के लिए को इनके लिए वर्ष 2010 में मिला था। नेक्स्ट है रेहन पर रघु। रेहन पर रघु के लिए काशीनाथ जी को मिला था वर्ष 2011 में। यह क्या है? यह उपन्यास है। आग की हंसी, यहाँ से नीचे जितने भी पंद्रह के बाद है सभी को याद कर लेना है दोस्त, क्योंकि बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट है आग की हंसी। आग की हंसी क्या है? काव्य है और रामदरस मिश्र ने लिखा है। 2015 में इनको इनके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। यहाँ से नीचे जितने आएंगे सभी का डेट यानी कि सन और सभी याद रखना है, सन भी यहाँ पूछता है। पारिजात क्या है? पारिजात उपन्यास है, नसीरा शर्मा ने लिखा है, वर्ष 2016 में इसको इनके लिए मिला था। नेक्स्ट यहाँ पे पोस्ट बॉक्स नंबर 203, यह भी उपन्यास है, चित्रा मुदगल ने लिखा था, वर्ष 2018 में इनको इसके लिए मिला था साहित्य अकादमी। नेक्स्ट है छीलते हुए अपनों को। ठीक है, छीलते हुए अपने को क्या है? कविता संग्रह है और नंद किशोर जी ने लिखा है, 2019 में इनको मिला था साहित्य अकादमी। नेक्स्ट है टोकरी में दिंगत। टोकरी में दिंगत क्या है? कविता है और अनामिका ने इनको लिखा था, 2020 में इनको इसके लिए मिला था। नेक्स्ट यहाँ पर है अशोक, सम्राट अशोक, बहुत बार पूछा गया है। सम्राट अशोक क्या है? नाटक है और देव प्रकाश सिन्हा ने वर्ष 2021 में इनको इसके लिए मिला था। अब बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वर्ष 2022 के लिए। ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 किसको मिला? तो यह किसको मिला था? तो बद्री नारायण को दिया जाएगा। किनको? बद्री नारायण कवि को याद कर लीजिए, दिया जाएगा। और उनका जो कविता संग्रह है वह उसका क्या नाम है? तुमड़ी। एक सेकेंड रुक जा भाई, क्या है यहाँ पर? तुमड़ी के शब्द। कि, किसने लिखा है? बद्री नारायण जी ने लिखा है तुमड़ी के शब्द। क्या है यह कहानी संग्रह? इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए जाने की घोषणा हो चुकी है और 2022 का इनको दिया जाएगा। 2023 की बात करें तो अभी इसके बारे में कोई सूचना नहीं है, मिलेगी तो हम आगे बताते रहेंगे। बाकी अभी तक यदि आप वीडियो देख रहे हैं और इसका पीडीएफ चाहिए, ठीक है, इसका यदि पीडीएफ चाहिए तो Teligram पर हम डाल देंगे, आप ले लीजिएगा जो भी इम्पोर्टेंट है। और बाकी यहाँ पर जितने लोगों को अब तक मिला है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने सभी को डाल दिया है। आप सभी को भी यदि याद करने की कैपेसिटी है तो आप याद कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो हमने कलम का सिपाही बताया, यह किसका जीवनी है? प्रेमचंद्र जी का, ठीक है। और बाकी यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, हमने इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बता दिया था। और यह भी देख सकते हैं धूमिल किसने लिखा है? सुदामा पांडे जी ने, कल सुनना मुझे। यहाँ पर सुदामा पांडे को धूमिल कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं विष्णु प्रभाकर अर्धनारीश्वर हमने बता ही दिया। और यहाँ पर इस प्रकार से 10 मिनट का वीडियो भी हो चुका है और इसका भी पीडीएफ हम डाल देंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्त आपको वीडियो पसंद आया होगा और यह सब क्लास भी आप लीजिएगा। और वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो बस एक काम करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है और मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। मोटिवेशन मिलता है हमको, ऑक्सीजन का काम करता है। और वीडियो को लाइक करते हुए चलना है। मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। कुछ कमेंट सुझाव हो तो नीचे दे सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।